प्रतिनी धी मंदल प्रतिनी धी मंदल गोटाला हुआ है ये देश का सबसे बड़ा वोट चोरी और वोटर की इंक्वर्मेशन चोरी गोटाला है बैंगलोर में इंचार्ज मंत्री खुद मुख्य मंत्री बसवरज मियमई है और उनके तत्वाधान में जिस प्रकार से एक प्राइवेट एजन्सी चिलुमे के माध्यम से आठ से दस हजार करमचारी हायर करके एक-एक वोटर का वोटर डेटा चोरी करके एक प्राइवेट एप पर लगा दिया गया जिस प्रकार से प्राइवेट करमचारियों को फरजी बियलो के कार्ड बना कर दे दिये गए जिस प्रकार से बैंगलोर और करनाटक के वोटरों को प्राइवेट ट्रस्ट और कमपनी के करमचारियों को सरकारी करमचारी बता कर उनका voter ID, उनका पता, उनका phone number, उनका ID, उनकी email, उनके cell phone number, उनके परिवार की सारी information इकठी की गई और चोरी कर लिए गई वो दर्शाता है कि ये vote चोरी का सबसे बड़ा scandal है और यही नहीं जिस प्रकार से करनाटक में आनन फानन में रातो रात 27 लाख वोट चोड़ दी गई और 11 लाख वोट काट दी गई ये अपने आप में एक बहुत बड़ा घोटाला है चुनाव आयोग ने इन सारी शिकायतों का और इन सब के लिए बसवराज गौमई जुनेवार हैं इन सारी शिकायतों का संग्यान लिया और प्रदेश कॉंग्रेस के अध्यक्ष दीके शिवकुमार जी को कैंपेन कमिटी के चेर परसन एंबी पाटेल जी को और हम सब को ये आश्वाशन दिया के वो करनाटक की वोटर लिस्ट का दुबारा सारी वोटर लिस्ट की जाच करेंगे और घोटाले में जो भी शामिल पाया गया उसके खिलाफ कड़ी कानूनी और अपरादिक कारवाई करेंगे